फ्रेंड, मैं Smriti आप सभी का स्वागत करती हूँ अपने YouTube channel study with Smriti में। तो चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास। तो आज मैं आपको पढ़ाने वाली हूँ वातावरणीय अवनमन और इससे निपटने की राज्य की नीति। तो इसके पहले की क्लास में भी मैंने आपको इसके बारे में बताया था, तो चलिए आज उसका अगला भाग जानते हैं। इससे पहले की क्लास में आप लोगों ने गिद्ध संरक्षण के बारे में जाना और झारखंड सरकार ने गिद्धों को बचाने के लिए कौन-कौन से प्रमुख कदम उठाए हैं, इसे भी आप लोगों ने जाना। और आज आप जानेंगे वन के बारे में कि वन वृक्षारोपण के लिए सरकार ने कौन-कौन सी जो योजना है वो चला रखी है झारखंड में। वन एवं इसके आसपास रहने वाले लोगों को वृक्षारोपण से जोड़ने के लिए वन पट्टा का नियम सरल बनाया जा रहा है। जो झारखंड में जो वन के आसपास जो लोग रहते हैं, निवास करते हैं, तो उनका वृक्षारोपण, उनको वृक्षारोपण से जोड़ने के लिए वन पट्टा नियम को सरल बनाया जा रहा है। वन विभाग में वन पट्टा प्राप्त करने वाले का जो नाम है वो रजिस्टर दो में दर्ज करने का आदेश दिया गया है। इसमें पट्टा पाने वाले की पूरी विवरण जो है वो दर्ज रहेगी। ऐसे भूमि का दाखिल खारिज नहीं होगा क्योंकि वन भूमि का लगान तय करने का जो अधिकार है वो सरकार के पास है। जंगलों को विस्तार एवं पारदर्शी बनाने के लिए वन विभाग अधिकारियों को विभाग की ओर से प्लांटेशन मैनेजमेंट इंफॉर्मेशन सिस्टम और nursery management information system application उपलब्ध कराए गए हैं। जंगलों के विस्तार करने के लिए और उनको पारदर्शी बनाने के लिए जो वन विभाग के अधिकारी हैं उनको विभाग के तरफ से, और अधिकारी हैं, कर्मचारी हैं, उनको विभाग के तरफ से मोबाइल पर दो एप्लीकेशन उपलब्ध कराए गए हैं। एक है प्लांटेशन मैनेजमेंट इंफॉर्मेशन सिस्टम, दूसरा है नर्सरी मैनेजमेंट इंफॉर्मेशन सिस्टम। इस एप्लीकेशन के माध्यम से, इसके जरिए अधिकारियों एवं कर्मचारियों को नर्सरी में उगाए जाने वाले पौधे और प्रतिदिन निकाले जाने वाले पौधे का जो फोटो है वो खींच करके भेजना होगा वन विभाग को। जो अधिकारी हैं वो इस एप्लीकेशन के ज़रिए फ़ोटो खींचेंगे जो पौधे लगाए जा रहे हैं और जो पौधे निकाले जा रहे हैं उन दोनों का, और उसको लेकर के उसको खींच करके वन विभाग को सौंपेंगे। राज्य में वन, इसके ये इसलिए आवश्यक हो जाता है कि जंगल का किस तरीके से विस्तार हो रहा है वनों का, या फिर उसमें पारदर्शिता लाने के लिए ये आवश्यक है। राज्य में वन आच्छादित क्षेत्रों को बढ़ाने के लिए पूरे राज्य में 2015 ईस्वी में मुख्यमंत्री जनवन योजना की शुरुआत की गई थी। वन आच्छादन, वन आच्छादित क्षेत्र को बढ़ाने के लिए एक योजना लगाई, लाई गई थी 2015 ईस्वी में। ये थी मुख्यमंत्री जनवन योजना। यह निजी भूमि पर वृक्षारोपण प्रोत्साहन का एक महत्वपूर्ण योजना है। यदि किसी के पास कोई निजी भूमि है जो खाली पड़ी हुई है या फिर जिस पे वो वृक्ष को लगाना चाहते हैं, तो इसके लिए वृक्षारोपण प्रोत्साहन के लिए बहुत महत्वाकांक्षी योजना है ये मुख्यमंत्री जनवन योजना। इस योजना के अंतर्गत प्रति एकड़ काष्ठ प्रजाति के 445 पौधे, प्रति एकड़ में काष्ठ काष्ठ प्रजाति के 445 पौधे तथा फलदार प्रजाति के 160 पौधों का रोपण किया जा सकेगा।
मेड़ पर काष्ठ प्रजाति के अगर 445 पौधे लगाए जाने पर इसे एक एकड़ के समतुल्य समझा जाएगा। इस योजना के तहत एक लाभुक के लिए वृक्षारोपण की न्यूनतम सीमा एक एकड़, अगर कोई लाभुक है, अगर एक प्रत्येक लाभुक के लिए अगर न्यूनतम सीमा जो है वो एक एकड़ है और अधिकतम सीमा जो है वो पचास एकड़ होगी। प्रोत्साहन स्वरूप वृक्षारोपण एवं उसके रख रखाव पर हुए व्यय के पचास प्रतिशत का अंश की प्रतिपूर्ति विभाग के द्वारा की जाएगी। और जो वृक्षारोपण करेंगे, जिनके पास इतनी भूमि है, इस भूमि पे अगर वो वृक्षारोपण करना चाहते हैं तो उनको सरकार के तरफ से या विभाग के तरफ से प्रोत्साहन स्वरूप जो वृक्षारोपण या रख रखाव में जो खर्च आएगा, जो व्यय होगा, उसका पचास प्रतिशत का जो अंश है उसकी प्रतिपूर्ति जो है वो विभाग के द्वारा की जाएगी। ये है जनवन योजना के अंतर्गत ये सब की जा रही है। अब जानेंगे कि पर्यटन के दौरान अगर कोई कोई सैलानी अगर आता है घूमने के लिए झारखंड के क्षेत्र में, तो उसके मानवीय क्रियाकलापों के कारण पर्यावरणीय पतन की समस्या उत्पन्न हो रही है। तो सैलानियों के आने से और जो जिस जगह पर जो जहाँ पर वो लोग घूमने जाते हैं तो उस जगह पर उनके जो क्रियाकलाप होते हैं तो उसके कारण पर्यावरण जो है वो प्रदूषित हो रहा है, बहुत बड़ी समस्या इससे खड़ी हो रही है। तो इसके समाधान के लिए जनसाधारण में प्रकृति के प्रति लगाव उत्पन्न करने, विशेषकर उन्हें वन्य प्राणियों एवं संरक्षित क्षेत्रों के संरक्षण के प्रति जागरूक करने के लिए संरक्षित क्षेत्रों तथा इनके बाहर उपयुक्त वन क्षेत्र में पर्यावरणीय फ्रेंडली एवं टिकाऊ तरीके से इको टूरिज्म को प्रोत्साहित किया जा रहा है। जो वन है उनको संरक्षण देने के लिए या फिर जो घूमने आ रहे हैं उनको उन प्रकृति के प्रति लगाव उत्पन्न करने के लिए, विशेषकर वन्य प्राणियों एवं संरक्षित क्षेत्रों के संरक्षण के प्रति उनको जागरूक करने के लिए जो एक नई नीति लेकर आई है झारखंड सरकार ने, वो है पर्यावरणीय फ्रेंडली एवं टिकाऊ तरीके से इको टूरिज्म को इन लोग प्रोत्साहन दे रहे हैं झारखंड सरकार। इसके लिए सरकार के द्वारा झारखंड इको टूरिज्म नीति 2015 अधिसूचित की गई है। अब इको टूरिज्म को बढ़ावा देने के लिए झारखंड इको टूरिज्म नीति लाई गई है 2015 में। इस योजना के तहत प्रथम चरण में राज्य के निम्नलिखित क्षेत्रों को विकसित करने का कार्य प्रारंभ किया गया है। प्रथम चरण में कुछ क्षेत्र जो हैं उसको विकसित करने का कार्य किया गया है। उसमें पहला है फॉसिल पार्क साहेबगंज, दूसरा है पारसनाथ गिरिडीह, केनहरी हिल हजारीबाग, चौथा है त्रिकुट पर्वत देवघर, पांचवा है तिलैया डैम कोडरमा, छठा है पलामू व्याघ्र परियोजना लातेहार, सातवां है नेतरहाट लातेहार और आठवां है दालमा गज अभयारण्य जमशेदपुर। तो इको टूरिज्म के अंतर्गत जो मूलभूत संरचनाएँ जैसे कि सड़क, बिजली, पानी की व्यवस्था, पर्यटकों को पर्यटकों के ठहरने हेतु आवासीय सुविधाएँ एवं मनोरंजन हेतु साधन उपलब्ध कराए जाएँगे। तो इको टूरिज्म को बढ़ावा देने के लिए उसके अंतर्गत जो मूलभूत संरचनाएँ हैं तो उसके विकास के लिए ये सभी कार्य किए जा रहे हैं, जैसे कि सड़क, बिजली, पानी की व्यवस्था, पर्यटकों को ठहरने के लिए आवासीय सुविधाएँ एवं मनोरंजन हेतु जो साधन है उसको उपलब्ध कराए जाएँगे। साथ ही इको टूरिज्म को बढ़ावा देने के लिए वन पदाधिकारियों, कर्मचारियों एवं स्थानीय लोगों को प्रशिक्षित किया जाएगा। क्षमता वर्धन के लिए स्थानीय गांवों में इको टूरिज्म विषय पर प्रशिक्षण देकर नेचर गाइड के रूप में प्रशिक्षित किया जाएगा। तो स्थानीय जो गाँव होंगे वहाँ पर इको टूरिज्म विषय पर प्रशिक्षण देकर ये प्रशिक्षण दिया जाएगा इको इको टूरिज्म विषय पर। उसके लिए नेचर गाइड के रूप में उनको प्रशिक्षित किया जाएगा। पर्यावरण की हानि पहुँचाने वाले कारणों में एक प्रमुख कारण जो है वो है महानगरों एवं नगरों से निकलने वाला कच, कचरा। तो जो कचरा नगरों से और महानगरों से निकलते हैं वो कचरा भी एक समस्या उसके द्वारा भी एक बहुत बड़ी समस्या खड़ी हो जाती है जिसके कारण पर्यावरण प्रदूषित होता है। इस जो निकलने वाला कचरा इसको सॉलिड वेस्ट भी कहते हैं। तो अतः कचरा प्रबंधन पर्यावरण संतुलन के लिए आवश्यक हो गया है। तो जो कपड़ा, जो कचरा निकल निकल रहे हैं नगरों और महानगरों से तो उसका प्रबंधन करना अत्यंत आवश्यक हो चुका है, क्योंकि तभी पर्यावरण संतुलन बना रहेगा। झारखंड में रांची, धनबाद, चाकुलिया और पाकुड़ में पीपीपी मोड पर सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट योजना की मंजूरी सरकार के द्वारा दी गई है। जो झारखंड के जो बड़े क्षेत्र हैं, रांची, धनबाद, चकुलिया और पाकुड़, इन सभी क्षेत्रों में पीपीपी मोड पर सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट योजना को मंजूरी सरकार ने दे दी है। रांची नगर निगम क्षेत्र में सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट पर 2016-17 में दो सौ उनहत्तर दशमलव नौ सात करोड़ रुपए खर्च करने का प्रावधान किया गया। सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट के लिए दो दो सौ उनहत्तर दशमलव नौ सात करोड़ रुपए का खर्च करने का प्रावधान है सरकार का। केंद्र सरकार में भी स्वच्छ भारत मिशन के तहत जो सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट को प्रमुख घटक माना गया है। तो स्वच्छ भारत मिशन जो दो 2005 में 2 अक्टूबर 2005 में शुरू की गई थी, यह केंद्र सरकार के द्वारा इसको प्रारंभ किया गया था। इसके तहत शहरी क्षेत्र में कचड़े का आधुनिक एवं वैज्ञानिक तरीके से व्यवस्थापन करते हुए 2 अक्टूबर 2019 तक पूर्ण स्वच्छता का लक्ष्य हासिल करना है। इसी उद्देश्य से रांची नगर निगम की सफ़ाई व्यवस्था का जो काम है, रांची नगर निगम की सफ़ाई व्यवस्था का, अगले 25 साल तक के लिए निजी कंपनी जो है एसएल इंफ्रा, उसको सौंप दिया गया है, ताकि वो रांची नगर निगम का सफ़ाई करने का जो जो ठेका है वो 25 साल के लिए निजी कंपनी एसएल इंफ्रा को सौंपा गया है। रांची शहर में एक दिन में औसत 500 मीट्रिक टन कचरा उत्पन्न होता है। एक दिन का जो कचरा है वो 500 मीट्रिक टन का कचरा है, वो इतना कचरा उत्पन्न होता है एक दिन में 500 मीट्रिक टन। और इस 500 मीट्रिक टन से 11 मेगावाट बिजली उत्पन्न किया जा सकता है। एसएल इंफ्रा की ज्वाइंट वेंचर जापानी कंपनी हिताची रांची से निकलने वाले कचड़े पर आधारित बिजली उत्पादन प्लांट लगाएगी। जो रांची से कचरा निकलता है रोज 500 मीट्रिक टन, तो इस पे एक बिजली उत्पादन प्लांट लगाएगी हिताची कंपनी, जो एसएल इंफ्रा का ज्वाइंट वेंचर जापानी कंपनी है हिताची, यही बिजली उत्पादन प्लांट लगाएगी रांची में।
जिससे जो कचरा प्रबंधन काफ़ी इससे अच्छे उस कचड़े से बिजली बनाया जाएगा और बिजली का उत्पादन किया जाएगा। तो आज की क्लास में बस इतना ही। आपने झारखंड में पर्यावरण के बारे में भी आपने जाना और सरकार ने कौन कौन से कदम उठाए हैं पर्यावरण को बचाने के लिए तो आपने उसे भी जाना। तो आज की क्लास में बस इतना ही। लेते हैं आपसे विदा। मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट क्लास में। धन्यवाद।